Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for COMPETITIVE EXAMINATIONS and I am Piyush. तो अब आपका लाइव सेशन जो है शुरू हो चुका है, तो फटाफट से सभी लोग ज्वाइन कर लो और, अ, अपने, अ, जो भी आपके ग्रुप्स वगैरह हैं उसमें भी आप शेयर कर देना। एंड, अ, सेशन को हम फिर जल्दी से शुरू करते हैं और हमें आज बहुत ही सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करना है, तो बड़े आराम से आके सभी लोग यहाँ पर आ जाओ और, अ, शुरू करते हैं फिर फटाफट से सेशन को, है ना। अम, आप लोग एक बार, अ, लाइव आने के बाद में थम्स अप वगैरह कर देना, ठीक है, जिससे कि मुझे पता चल पाए मैं, मैं ऑडिबल वगैरह सब कुछ ठीक है ना। Am I audible? Okay. So देखो यहाँ पर अब मैं, अ, सेशन को शुरू करता हूँ। आपका ये जो पर्टिकुलर आपका चैप्टर, ये जो पर्टिकुलर अपना सेशन होता है, यहाँ पर हम मेनली अभी टारगेट कर रहे हैं SSC CHSL 2019-20 का जो आपका एग्जामिनेशन है ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर से आपका ये शेड्यूल्ड है, ठीक है। तो इसको यहाँ पर हम टारगेट कर रहे होंगे। आपका पूरा 30 डेज़ का करंट अफेयर्स का क्रैश कोर्स है, जिसमें कि हम पूरे के पूरे करंट अफेयर को कवर करेंगे, जो कि आपका SSC CHSL के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें आपके कौन-कौन से क्वेश्चंस होंगे, मेनली आपका यहाँ पर जो क्वेश्चंस होंगे वो नवंबर से लेकर के मार्च तक के क्वेश्चंस होंगे। और इसके अलावा आपका जो आने की प्रोबेबिलिटी है, लेट से आपका अगर पेपर चेंज होता भी है रिगार्डिंग द प्रेजेंट सिनारियो, अगर हम देखते हैं कि आपका पेपर दो बार पोस्टपोन हो चुका है, तो उसको देखते हुए आपके मार्च के बाद में क्या हो जाता है, मार्च अप्रैल मई जून, ठीक है ना, मार्च अप्रैल मई जून जुलाई, इसके भी हम कुछ क्वेश्चंस को अलग से डिस्कस कर रहे होंगे, जिससे कि आपको कहीं भी कोई दिक्कत ना आए, ठीक है ना। तो ये सारी की सारी चीज़ें हम यहाँ पर करने लग रहे होंगे। एंड ये जो आपका क्रैश कोर्स है, मैंने नाम दिया है तैयारी जीत की, तो इसको हम फटाफट सब शुरू करेंगे। एंड इसे हम क्या बोल सकते हैं, और प्रिपेयर टू विन, ठीक है ना। तो ये हमारा यहाँ पर सेशन होने वाला है। अगर आप लोग एक बार, अ, मुझे सुन पा रहे हो तो, अ, सेशन को जो है, अ, थम्स अप यहाँ पर आप, अ, कमेंट्स में अपने कर देना, ठीक है। एंड, अ, सभी को मेरी वॉइस वगैरह सारी क्लियर हो गई, आई, अ, आई होप, ठीक है। तो फटाफट से अब सेशन को हम यहाँ पर शुरू करते हैं। अ, फटाफट से जिन लोगों को अब आना है वो लोग ज्वाइन वगैरह करते जाना। इसके बाद अब मैं सेशन को शुरू कर, अ, बफ़ी का आया है hello all, okay hi, audible हूँ ना मैं सभी को? सो, देखो यहाँ पर अब हम शुरू करते हैं, क्या क्या हमें यहाँ पर गिवन है क्वेश्चंस को हम देखेंगे। यहाँ पर आपका अब सबसे पहला क्वेश्चन आ जाता है, डे नंबर अपना ये आज का डे नंबर 6 है, ठीक है, 5 नहीं है, डे नंबर 6 है। और यहाँ पर आपका ये पहला क्वेश्चन आता है आपके सामने, audible sir, okay thank you. देखो यहाँ पे एक बार मैं यहाँ से कमेंट्स को हटा देता हूँ और मैं अपने सामने जो है देखो यहाँ पर अपने सामने क्या है पहला क्वेश्चन, फटाफट से इसका आंसर देना सभी लोग। Which district top the list of aspirational districts ranked by the government think tank NITI Aayog? यानी कि नीति आयोग की तरफ से जो आपकी लिस्ट निकाली गई है, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स की, उसमें, अ, टॉप किसने किया है? Rewa district, Sonipat district, Chandauli district और आपका तेजपुर। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, फटाफट से मुझे बताएँ।
ए ऑप्शन है आपका रीवा, बी है सोनीपत, सी है चंदौली और डी है आपका तेजपुर। ओके, बफी का आंसर आया है सोनीपत। ओके, सो देखो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा, जो आपका गवर्नमेंट की तरफ से थिंक टैंक है नीति आयोग, उसने एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट की कुछ आ, अपनी तरफ से उन्होंने कुछ पॉइंट्स को यहाँ पर देखते हुए एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट की लिस्ट निकाली है, जिसमें कि टॉप किया है चंदौली डिस्ट्रिक्ट ने, ठीक है। और ये आपका आता है यूपी, यूपी, यूपी यानी कि उत्तर प्रदेश में, ठीक है ना। तो इसको आप ये लोग एक बार ध्यान रखना कि ये जो आपकी एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट की लिस्ट निकाली गई है, इसमें टॉप किसने किया है, चंदौली ने, ठीक है। सोनीपत आपका हरियाणा में आता है, इसने टॉप नहीं किया है। और अगर मैं बात करूं सेकंड प्लेस की, ठीक है ना, ये भी आपके लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। सेकंड वाला जो प्लेस है वो मिला है यहाँ पर बेलंगीर उड़ीसा को, ठीक है ना। बेलंगीर आपका डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है ना, बेलंगीर डिस्ट्रिक्ट उड़ीसा को, ठीक है, क्लियर है। और अगर मैं इसके बाद आपसे बात करूं थर्ड रैंक किसको मिली है, तो इसमें वाई एस आर डिस्ट्रिक्ट आ जाता है आपका आंध्र प्रदेश का, इसको यहाँ पर थर्ड रैंक मिली है, ठीक है। तो एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट में आपका तीन रैंक जो है ऊपर की टॉप थ्री रैंक आपको यहाँ पर पता चल जाती है। पहला हो जाएगा चंदौली, दूसरा हो जाएगा आपका बेलनगीर, तीसरा हो जाएगा वाई एस आर, ठीक है। क्लियर है, इसको याद रखना, क्वेश्चन आने की बहुत ही ज़्यादा हाई प्रोबेबिलिटी है, क्लियर है। चलो खैर, अब अगले क्वेश्चन पर आते हैं अपने वाले, फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। ये रहा हमारे सामने अगला question, Kala Ghoda arts festival was being celebrated in which city. तो काला घोड़ा आर्ट्स फेस्टिवल है वो कौन सी सिटी में आपका ऑर्गेनाइज किया गया या फिर सेलिब्रेट किया गया है? ऑप्शंस हैं सर which month current affairs, ये आपका जन लास्ट का है, जन लास्ट का और फरवरी स्टार्टिंग का हम यहाँ पर आज करंट अफेयर कवर कर रहे होंगे, ठीक है, 2020। ओके, बफी का आंसर आया है मुंबई, वेरी गुड। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा मुंबई। जो काला घोड़ा आर्ट्स फेस्टिवल है वो यहाँ पर मुंबई में आपका सेलिब्रेट किया गया है। और अगर मैं इसमें डेट की बात करूँ तो फर्स्ट से लेकर के नाइन्थ ऑफ फरवरी तक इसमें ये आपका फेस्टिवल जो है एट डेज तक मनाया गया या फिर आपका सेलिब्रेट किया गया एट डेज तक, फर्स्ट ऑफ फरवरी से लेकर के नाइन्थ ऑफ फरवरी तक। और ये जो है आपका ट्वेंटी फर्स्ट ईयर है इस, इस फेस्टिवल का, ठीक है ना। कौन सा है, ट्वेंटी फर्स्ट आपका ये ईयर है, यानी कि इसको मनाते मनाते सेलिब्रेट करते करते ट्वेंटी वन ईयर्स हो चुके हैं, ठीक है। चलो खैर अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा कि which word is the official mascot for Goa 2020 national games. तो गोवा 2020 नेशनल गेम्स के लिए कौन सी बर्ड ऑफिशियल मैस्कट बनी है? यहाँ पर ऑप्शंस हैं क्रो, पेंगुइन, रूबीगुला, क्रेन। आप इसका फटाफट से आंसर बताओ, फिर मैं आपको बर्ड की पिक्चर भी दिखाऊंगा, ठीक है ना। इसमें मैं आपको यहाँ पर क्या करूँगा, पिक्चर भी शो करूँगा। तो आंसर आया है यहाँ पर रूबी गुला, वेरी गुड। यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा रूबी गुला सी, जिसको यहाँ पर क्या किया गया, ऑफिशियल मैस्कट बनाया गया है गोवा 2020 नेशनल गेम्स का। अगर मैं इसकी पिक्चर की बात करूँ तो आपको यहाँ पर अगर मैं पिक्चर दिखाता हूँ, I hope कि याद हो जाएगा, ठीक है। तो ये होता है आपका रूबी गुला वर्ड, जिसे कि अब क्या किया गया है, आपका ऑफिशियल मैस्कट बनाया गया है, क्लियर है। तो यहाँ पर आप आ जाते हैं अगले क्वेश्चन पर हम फटाफट से। ये रहा आपके सामने अगला question, global investment trends monitor report is released by which organisation, यानी कि जो global investors trend monitor report है वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा यहाँ पर निकाली गई है, फटाफट से बताएं।
ऑप्शन है आपके सामने U N C T A D and W T O, I M F and O E C D. बताओ भाई यहाँ पर आपका ए बी सी डी में से कौन सा आंसर करेक्ट होगा? बफी प्लीज़ प्रोवाइड, हाँ पी डी एफ के बारे में हम देखते हैं अभी, ठीक है, डोंट वरी अबाउट दैट। एक काम और करना, आप लोग यहाँ पर अपनी मेल आईडी भी छोड़ देना, ठीक है, मेल आईडी और ग्रुप में एक बार मैसेज कर देना, जो आपका टेलीग्राम ग्रुप है उसमें आप एक बार मैसेज कर देना पीडीएफ के लिए, ठीक है। ओके, देखो यहाँ पर अपने पास क्या गिवन है, global invest, investment trend monitor report, जो है आपकी कौन से ऑर्गेनाइजेशन से रिलीज़ करी जाती है, तो ये रिलीज़ करी जाती है आपकी U N C T A D से, ठीक है ना, डब्ल्यू टी ओ से नहीं करी जाती है आपका। अ, ये देखो यहाँ पर बात किसकी हो रही है, इन्वेस्टमेंट ट्रेंड मॉनिटर रिपोर्ट की हो रही है, और आपका डब्ल्यू टी ओ क्या होता है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन होता है। तो ये आपको कन्फ्यूजन यहाँ पर हो सकता है, लेकिन ये ध्यान रखना इसे जो है आपका रिलीज़ कौन करता है, कौन सा ऑर्गेनाइजेशन इसको रिलीज़ करता है, ये करता है U N C U N C T A D. अगर मैं इसके फुल फॉर्म की बात करूं ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए, आ, कोई बात नहीं, दैट्स ओके बफी। यहाँ पर आपका फुल फॉर्म हो जाएगा United Nations, United Nations Conference on, ठीक है, United Nations Conference on Trade and Development, ठीक है ना, on trade and development, clear है। तो यहाँ पर इसका फुल फॉर्म आप एक बार क्या करेंगे, इसको नोट डाउन कर लेंगे, क्योंकि ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर निकल के आ जाता है। क्लियर है, चलो खैर अब यहाँ पर देखो इसमें आपको टोटल क्या हुआ है, एफडीआई के टोटल टेन मेंबर्स थे, ठीक है ना, इंडिया जो है टेन मेंबर्स थे इसमें। ऊपर अगर हम टॉप लिस्ट की बात करें, ऊपर के टेन मेंबर्स में इंडिया का भी एक नाम था, ठीक है। खैर इतनी सी बात आपके लिए यहाँ पर जो है वो काम की बात है। फिर हम अगले क्वेश्चन पर आते हैं। India celebrated its dash Republic Day on twenty six of January twenty twenty, यानी कि ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी को इंडिया ने अपना कौन से नंबर का रिपब्लिक डे मनाया है? ये आंसर तो एटलीस्ट हर कोई यहाँ पर बता सकता है। बताओ भाई फटाफट से यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, कौन से नंबर का रिपब्लिक डे था, sixty nine, seventieth, thirty, seventy first और सेवेंटी सेकेंड। ये आंसर तो एटलीस्ट आप लोग दे ही सकते हो भाई। आ, बफी का आंसर आया है सेवेंटी, नहीं डियर सेवेंटी तो नहीं है। देखो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेवेंटी फर्स्ट, ठीक है ना। अभी जो आपका रिपब्लिक डे था ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी को, वो आपका सेवेंटी फर्स्ट रिपब्लिक डे था, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना, आपके ये बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन है देखने में, लेकिन कई सारे लोगों को यहाँ पर कन्फ्यूजन होता है, ठीक है, तो इसको याद रखना। और हाँ एक बात और, यहाँ पर जो, अ, अपना ट्वेंटी सिक्स जनवरी को ट्वेंटी ट्वेंटी को अपना जो रिपब्लिक डे मनाया गया है, इसमें चीफ गेस्ट कौन से थे बताओ भाई, इसमें आपके चीफ गेस्ट कौन आए थे, एनी आइडिया किसी को? ये छोटी मोटी चीज़ें तो पता होनी चाहिए भाई, ये क्वेश्चन आपका मतलब आने के पूरे चांसेस होते हैं, ठीक है। और बताओ भाई यहाँ पर आपके चीफ गेस्ट कौन से थे, ये आप कमेंट करके बताना, फिर मैं अगले क्वेश्चन पर यहाँ पर मूव ऑन करता हूँ, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, ये रहा आपके सामने अगला question, which of the following recently launched Operation Vanilla? Operation Vanilla किसने लॉन्च किया है? Indian Army, Indian Navy, Indian Air Force या फिर नेवल गार्ड? इसमें से कौन से ऑर्गेनाइजेशन ने ऑपरेशन वनीला जो है वो लॉन्च किया है? ऑप्शन ए है अपना इंडियन आर्मी, बी है इंडियन नेवी, सी है अपना Indian Air Force and D आता है अपना इंडियन नेवल गार्ड। बताओ भाई फटाफट से क्या आंसर हो जाएगा।
आ, किसी का आंसर नहीं आया अभी तक। ब्रोसनॉन I think, Bronson नहीं, ये आए थे आपके बोल्सोनारो, ठीक है ना, जायर बोल्सोनारो जो कि अच्छा जायर बोल्सोनारो आए थे, ठीक है। आ, ये कहाँ के ऑफिशियल हैं ये बताएं, प्रेसिडेंट हैं या पीएम है, और कौन से प्लेस के प्रेसिडेंट या पीएम है ये भी बताना, ठीक है। ओके आदित्य, वेरी गुड। यहाँ पर आपका आंसर आया है इंडियन नेवी। तो इंडियन नेवी ने जो है आपका ऑपरेशन वनीला को लॉन्च किया है। और यहाँ पर आपका एक और इम्पॉर्टेंट बात है कि ये ऑपरेशन वनीला जो है वो है क्या? ऑपरेशन वनीला जो है वो जो आपका साइक्लोन डाइन आया है, ठीक है ना, आपका साइक्लोन आया था डाइन, और ये कौन सी कंट्री को इसने हिट किया है? तो इसने हिट किया था मैडागास्कर को, ठीक है ना। आपके डायन ने हिट किया है मैडागास्कर आइलैंड को, और यहाँ पर मदद पहुँचाने के लिए जो इंडियन नेवी ने अपना एक ऑपरेशन वनीला है वो लॉन्च किया है। इसके अंतर्गत क्या होगा, वो जो है अपनी असिस्टेंट और डिसास्टर रिलीफ जो है वो प्रोवाइड कर रही होगी इंडियन नेवी मैडागास्कर को, ठीक है ना। जो पोस्ट डिवास्टेशन जो है उनके यहाँ पर आपका बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन उससे अफेक्ट हो चुकी है, किसकी वजह से? मैडागास्कर में जो आपका साइक्लोन आया, ये क्या है आपका डाइन साइक्लोन है, तो यहाँ पर इंडियन नेवी ने आपका ऑपरेशन वनीला यहाँ पर चलाया हुआ है, ठीक है, क्लियर है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखते हैं फटाफट से। Who won the Australian Open tennis 2020? Australian Open tennis 2020 किसने यहाँ पर जीता हुआ है, फटाफट से बताओ। ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस 2020 किसने जीता है? आ, राहुल कुमार का answer B S two, B S two, Sofia Kenin, okay very good, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। आ, बफी का आंसर आया है नोवाक व्यूज, आ, ये ओके, सो शेयर कर दो आप लोग, ठीक है ना, शेयर वगैरह करते जाओ और इसको यहाँ पे देखते हैं, ठीक है। आदित्य का आंसर आया है डी, नहीं भाई सेरेना नहीं है, और नोवाक तो यहाँ पर अपना ऑप्शन में ही नहीं है भाई, निकोला मैक्टिक है और नोवाक जोकोविच तो यहाँ पर ऑप्शन में है ही नहीं। और बताओ भाई, ठीक है, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा सोफिया कैनन, ठीक है ना, सोफिया कैनन जो है अपना यहाँ पर राइट आंसर होगा। और ये है अपने US women, US women singles ये खेलती हैं, इसको भी एक बार ध्यान रखना, ये क्या करते हैं, यूएस वुमन सिंगल्स खेलती हैं, और इन्होंने जीता है ऑस्ट्रेलिया ओपन टेनिस 2020, क्लियर है, ध्यान रहेगा। और अगर मैं आपसे बात करता हूँ कि सेकंड प्लेस पर कौन आया, फिर आपका जो डबल्स होता है ना, ये तो आपका सिंगल्स वाला हो गया, ये आपका ओपन टेनिस जो है सिंगल्स वाला टाइटल है, ठीक है, आपको पता होगा। Okay, thank you so much Rahul. यहाँ पर आपका देखो क्या होता है, ये सिंगल, क्या होता है, ये सिंगल टाइटल के अंदर आपका जीता है सोफिया कैनिन ने। लेकिन अगर मैं बात करूं आपका जो मिक्स्ड डबल्स टाइटल होता है, ठीक है ना, ऑस्ट्रेलियन ओपन आपका दो तरीके का होता है, एक तो आपका हो गया सिंगल्स वाला, फिर होता है आपका मिक्स्ड डबल, ठीक है ना। तो मिक्स्ड डबल में अगर मैं बात करता हूँ तो इसको एक बार आप नोट डाउन कर लेना। मिक्स्ड डबल्स में आपका जो है जीता हुआ है ये आपका बारबरा, यहाँ पर आपका नाम दे रखा है ना ये वाला, ये देखो बारबोरा क्रेज क्रेसिविकोवा, ठीक है ना, इन्होंने और इसके साथ में थे निकोला मैक्टिक, ठीक है ना, इन दोनों ने मिलकर के मिक्स्ड डबल्स का जो है टाइटल जीता हुआ है, ठीक है, क्लियर है, ध्यान रहेगा ये। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन को देखते हैं, सारी की सारी इन्फॉर्मेशन।
कितने महीनों का पढ़ना है? ओके ओके ये देखो कितने महीने का पढ़ना है, यहाँ पर आपको मेन फोकस करना है नवंबर से लेकर के आपका जो मार्च तक का करंट अफेयर है, ठीक है। इसके अलावा अगर can't understand anything sir, okay देखो बात यह है कि जो आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस होता है उसमें सिंगल्स वाला जो टाइटल होता है वो तो जीता है आपका सोफिया केनिन ने, लेकिन जो मिक्स्ड डबल्स वाला टाइटल होता है वो जीता है बारबोरा, ये जो आपका ए ऑप्शन है, और इसके साथ में निकोला मैक्टिक ने, ठीक है ना। इन दोनों ने मिलकर के जो आपका डबल्स वाला टाइटल होता है वो जीता है। प्लीज़ स्पीक इंग्लिश और प्रोवाइड पीडीएफ। ओके, इंग्लिश में मैं आपको एक बार ये एक्सप्लेन कर देता हूँ। यहाँ पर in Australian Open tennis there are two types of titles in which first is the open singles title which is won by the Sofia Kenin, and if we talk about the mixed doubles title, ठीक है ना, mixed doubles title it is won by Barbora Krejcikova and Nikola Mektic. Both of these has won the uh, mixed doubles title. All right, got it? Okay Buffy. Okay, next question पर हम मूव ऑन करेंगे। क्लियर हुआ बफी को? ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। ये रहा आपके सामने अगला, Goa Jatara festival is being celebrated in which state? Okay dear, okay देखो यहाँ पर आपका क्या है, नागोबा जतारा ट्राइबल फेस्टिवल कौन से स्टेट में आपका सेलिब्रेट किया जाता है? असम, नागालैंड, गुजरात, तेलंगाना। फटाफट से आंसर बताओ भाई, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Rahul Kumar clear my doubt. हाँ, आ, ये जो है आपका अक्टूबर या नवंबर से लेकर के, अक्टूबर से उठा लो, अक्टूबर से लेकर के आपको क्या करना है, अक्टूबर से लेकर के आपको ये मार्च तक का करंट अफेयर बहुत अच्छे से कर लेना है। लेकिन इसके अलावा आपको क्या करना है, थोड़ा सा अपनी रीडिंग आपको कर लेनी है, जो आपका अप्रैल से लेकर के जुलाई तक का करंट अफेयर हो जाएगा, ठीक है। इतना कर लो बस, इनफ है, इससे ज़्यादा आपको नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि आपका सी एच एस एल का एग्जामिनेशन दो बार पोस्टपोन हुआ है, इतना वो लोग बार बार नहीं कर पाएंगे चेंज, ठीक है ना। इतनी ज़्यादा उम्मीद हम एसएससी से कर नहीं सकते हैं। ग्रो अप इंडिया का आंसर आया है नागालैंड, आदित्य का तेलंगाना, राहुल का बी। ओके, नागालैंड और तेलंगाना में यहाँ पर कहानी चल रही है, तो खैर ओके, और किसी का कोई आंसर है तो फटाफट से आंसर दे दो, और मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तेलंगाना, ठीक है। तो यहाँ पर आदित्य का आंसर बिल्कुल करेक्ट हुआ है। तो यहाँ पर आपका तेलंगाना में नागोबा जटारा फेस्टिवल जो है वो मनाया जाता है। और अगर मैं आपसे यहाँ पर बात करूँ ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है, ठीक है ना, तो यहाँ पर ये आपका आदिलाबाद डिस्ट्रिक्ट में और केसलापुर विलेज में, केसला केसलापुर विलेज के आदिलाबाद डिस्ट्रिक्ट में ये मनाया जाता है। और ये इंडिया का सेकेंड बिगेस्ट ट्राइबल आपका कार्निवल है, ठीक है। ये भी आप इसको यहाँ पर ध्यान रख लेना। क्लियर है? अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अच्छा, अगर मैं बात करूँ ये कौन सा ट्राइब मनाता है, तो ये भी ध्यान रखना, ये आपका गोंड ट्राइब मनाता है, ठीक है ना। कौन सा ट्राइब ये इसको सेलिब्रेट करता है? गोंड ट्राइब इसको सेलिब्रेट कर रहा होता है। क्लियर है? अगले क्वेश्चन पर आते हैं। Which of the following topped the list of aspirational district by NITI Aayog. अच्छा, ये क्वेश्चन मैं आपको अभी ऊपर बता चुका हूँ एक बार ऑलरेडी, इसका आंसर फटाफट से देता हूँ, ठीक है ना।
ऑलरेडी आपका एक बार आ चुका है, फटाफट से इसका आंसर दो, क्या होगा इसका right answer? Who topped the list of aspirational district ranked by NITI Aayog? फटाफट से दे दो भाई, चंदौली, वेरी गुड बफी, ठीक है। तो ये आपको याद हो गया कहाँ पर है, आपका यूपी में, ठीक है। और आपका सेकंड और थर्ड रैंक मैंने आपको बता ही दी है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं फटाफट से, इस पर हम अपना टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है। India signed an agreement with which country to establish Addu tourism? तो इंडिया ने कौन सी कंट्री के साथ में अड्डू टूरिज्म के लिए मैं एम ओ यू जो है साइन किया है, ठीक है ना। मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग होता है, ये एम ओ यू जो है साइन किया हुआ है। बताओ फटाफट से। तो ये आ, किसी का आंसर आ नहीं रहा है अभी। देखो मैं आपको बता देता हूँ, no idea, grow up India का भी very good. Grow up India ने यहाँ पर आपका मालदीव्स आंसर दिया है, वेरी गुड। आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा मालदीव्स। तो इंडिया ने क्या किया है, आपका ये फाइव एम ओ यूज़ यहाँ पर साइन किए हैं मालदीव्स के साथ में, और यहाँ पर ये क्या करेंगे, okay B B B very good, ठीक है ना। यहाँ पर आपका राइट आंसर बी हो जाएगा। और यहाँ पर इंडिया ने क्या किया है, फाइव एम ओ यूज़ जो है वो साइन किए हैं किसके साथ में, मालदीव्स के साथ में। यहाँ पर ये क्या करेंगे, मालदीव का जो अड्डू एक अड्डू के अंदर फाइव आइलैंड्स आते हैं मालदीव के, ये उन फाइव के फाइव आइलैंड्स को इंडिया यहाँ पर सपोर्ट कर रहा होगा इनके टूरिज्म को, ठीक है। क्लियर है, ये थोड़ी सी छोटी सी बात है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, Sampriti nine is a joint military training exercise between India and, तो इंडिया और कौन सी कंट्री के बीच में संप्रीति नाइन एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज होगी? नेपाल, मालदीव, बांग्लादेश एंड श्रीलंका। फटाफट से बताओ, जल्दी जल्दी से इसका आंसर दो। आ, किसी का आंसर नहीं आया अभी तक? हाँ भाई, ओके, यहाँ पर ग्रो अप इंडिया का आंसर आया है सी, बांग्लादेश, ठीक है, वेरी गुड। यहाँ पर आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बांग्लादेश। ओके, बफी का भी आंसर आ गया और राहुल का भी, ठीक है, शाबाश। यहाँ पर जो संप्रीति नाइन है वो एक जॉइंट मिलिट्री ट्रेनिंग एक्सरसाइज है जो कि इंडिया और बांग्लादेश के बीच में हुई है। ओके, शाबाश, आदित्य का भी आंसर आ गया यहाँ पे, ठीक है। और ये अगर मैं बात करूँ जो संप्रीति नाइन है वो कौन से प्लेस पर कंडक्ट हुए, तो इसको भी ध्यान रखना, ये आपकी कंडक्ट हुई है उमरोई। कहाँ पर हुई है? उमरोई मेघालय में, ठीक है ना। उमरोई मेघालय में ये जो एक्सरसाइज है वो आपकी कंप्लीट हुई है। मेघालय आपका ऑफकोर्स इंडिया में ही आता है। और अगर मैं इसमें डेट की बात करूँ तो थर्ड ऑफ फेब से लेकर के सिक्सटीन ऑफ फेब तक ये आपकी कंडक्ट हुई है, ठीक है। थर्ड ऑफ फेब से लेकर के सिक्सटीन ऑफ फेब तक, क्लियर है, ध्यान रहेगा ये। अगले क्वेश्चन पर आता हूँ, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखेंगे। वैसे इसका सबने करेक्ट ही आंसर दिया है। चलो खैर, ये रहा आपके सामने, who won the men's 25 metre air rifle T two event in the national shooting tribal trials? Abhinav Bindra, Gagan Narang, Vijayveer Sidhu and Jitu Rai. One day this channel, okay, thank you, thank you so much Buffy. Okay, बताओ भाई इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बफी का आंसर आया है गगन, ओके। और किसी का कोई आंसर? ग्रो अप इंडिया का सी, वेरी गुड। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? विजय वीर सिंधु होगा, गगन नहीं होगा। गगन नारंग तो आ, काफ़ी पहले के टाइम पर थे। अभी अगर मैं प्रेजेंट टाइम में बात करता हूँ तो यहाँ पर जो 25 मीटर की पिस्टल टी टू इवेंट है वो उस ट्रायल्स में आपका विजय वीर सिंधु ने जो है वो जीता हुआ है। अगर अगर मैं इसकी बात करूँ तो इसका टोटल इसमें आ, ये जो हुआ था आपका, ये जो पूरा इवेंट हुआ था ये तिरुवनंतपुरम में हुआ है, ठीक है। कहाँ पर हुआ है? तिरुवनंतपुरम में हुआ है। इसको भी आप एक बार नोट डाउन कर लेंगे। राहुल का भी आंसर करेक्ट है। कहाँ पर हुआ है? तिरुवनंतपुरम में हुआ है, ठीक है। इसको आप एक बार अच्छे से लिख लेना।
और अगर मैं बात करूँ विजयवीर सिंधु कहाँ से बिलोंग करते हैं, आजकल प्लेसेस से काफ़ी क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है ना, तो इसको भी एक बार देख लेना कि विजयवीर सिंधु आपके चंडीगढ़ से बिलोंग करते हैं, ठीक है ना, कहाँ से करते हैं, चंडीगढ़ से, क्लियर है। और अगर मैं आपसे बात करूँ कि इसमें जो सेकंड प्लेस मिला है वो किसको मिला है, तो राज कंवर सिंह को, यहाँ पर इसमें ऑप्शन में है नहीं वो option, okay Buffy my city है, ओके वेरी गुड। देखो यहाँ पर आपका आ, हो जाएगा राज कंवर सिंह, ये जो है पंजाब के हैं, इनको मिला है सेकंड प्लेस, ठीक है। तो राज कंवर सिंह, यहाँ पर आप ऐसे देख लेना, राज कंवर सिंह। अगले क्वेश्चन पर आता हूँ, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखें, यहाँ पर है आपके सामने, the Indian Navy conducted the coastal security exercise Malta Abhiyan in which city. तो इंडियन नेवी ने जो कोस्टल सिक्योरिटी एक्सरसाइज है माल्टा अभियान, वो कौन सी सिटी में कंडक्ट किया है? आ, बफी कौन है सर? इसमें आपके ही कोई आ, देखो भाई फटाफट यहाँ पर क्या आंसर होगा। राहुल कुमार बफी कौन है सर? बफी ओके, देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आ रहा है, राहुल का ए आ गया है, ग्रो अप इंडिया का ए आ गया। ओके यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। और किसी को आंसर है तो फटाफट से बता दो भाई, और किसी को ही लग रहा हो तो। आ, ओके सबका ए ही आ रहा है, यहाँ पर आपका ए नहीं होगा, भुवनेश्वर राइट आंसर नहीं है। और कोई बताओ भाई। आदित्य का आंसर आया है डी, वेरी गुड। यहाँ पर आपका कोलकाता में जो है इंडियन नेवी ने आपका कंडक्ट किया है कोस्टल सिक्योरिटी एक्सरसाइज माल्टा अभियान, ठीक है ना, नाम क्या है माल्टा अभियान। इन्होंने कोलकाता में क्या किया, इसमें जो एक यूनिक चीज़ है वो क्या है कि ये कोस्टल सिक्योरिटी एक्सरसाइज है, ठीक है ना, ये आपकी कौन सी कोस्टल सिक्योरिटी एक्सरसाइज है और ये कौन से रीजन में करी गई है, तो सुंदरवन रीजन में करी गई है, ठीक है ना, ये भी इंपॉर्टेंट बात है। सुंदरवन, ठीक है ना, सुंदरवन, क्लियर है। आ, राहुल कुमार, अरे नहीं वो he is a boy right, ये सुंदरवन यहाँ पर आपका हो जाएगा, ठीक है, सुंदरवन के रीजन में, और ये यूनिक ऑफ इट्स काइंड है। और अगर मैं इसकी बात करूँ तो ये आपका कोलकाता में किया गया, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर ज़रा फोकस करो, ठीक है, सारे मेरे यहाँ पर स्टूडेंट्स ही हैं, ठीक है। चलो यहाँ पे देखो फटाफट से, यहाँ पे आपका अगला क्वेश्चन डिस्ट्रिक्ट आपका ये अगेन क्वेश्चन आ गया, फटाफट से इसका आंसर बता दो भाई, सी होगा, ठीक है। फिर से आपका यहाँ पर रिपीट हो गया है, खैर अगले पर आता हूँ। ये आपके सामने question, who became the first Indian woman, who became the first Indian woman to play a professional football in the world. Indian woman कौन बनी है पहली प्रोफेशनल फुटबॉल खेलने वाली दुनिया में भारत की? तो राहुल का आंसर आ गया है सी, और ओके सस्मिता मलिक, ठीक है। और कोई यहाँ पर अपना आंसर दो भाई फटाफट से, फटाफट से आंसर दो भाई। आ, राहुल कुमार का आंसर अब डी है, चेंज कर लिया है। ग्रो अप का आंसर आ गया है बी, दालिमा छिबर, ओके। और कोई भाई? दोनों के ही आंसर यहाँ पर गलत हैं। ओके बफी का आंसर आया है बाला देवी, यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बाला देवी जो है वो मणिपुर पुलिस की हैं, ठीक है ना। अगर मैं इनकी बात करता हूँ ये कहाँ से आती हैं, इनकी कौन सी टीम है, तो ये मणिपुर पुलिस की हैं, बिलोंग करती हैं मणिपुर पुलिस को। और इन्होंने ये जो है सबसे पहली प्रोफेशनल फुटबॉल खेलने वाली वर्ल्ड में इंडिया की फर्स्ट वुमेन बनी है, ठीक है ना। मैन तो है यहाँ पे, बट यहाँ पर जो है ये कौन सी बनी है, फर्स्ट वुमन बनी है। राहुल का आंसर आ रहा है डी, आपने यहाँ पर चेंज करा है, ठीक है, सी से डी कर दिया। देखो ये क्या है, मणिपुर पुलिस में है और ये प्रोफेशनल फुटबॉलर, फुटबॉलर बनी है इंडिया की, ठीक है ना, इंडियन नेशनल टीम की पहली ऐसी फुटबॉलर बनी है जो कि इंटरनेशनल लेवल पर फुटबॉल को खेलती हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक तो पहली बात यह है क्योंकि ये वुमन है, और दूसरी बात क्या है कि ये, अ, फुटबॉल के बारे में बात हो रही है, ठीक है। और इनकी अगर मैं एज की बात करूँ, ये 29 ईयर्स की हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पे आपके सामने है, who is the Indian javelin thrower, uh, who recently qualified Tokyo Olympics. यहाँ पर आपका क्या आंसर होगा, इंडियन जैवलिन थ्रोनर, अ, थ्रोअर कौन है जिन्होंने अभी क्वालिफाई किया है टोक्यो ओलंपिक्स के लिए? बताओ भाई फटाफट से। शिवपाल सिंह, देवेंद्र झझारिया, जगदीश बिश्नोई, नीरज चोपड़ा। ओके, राहुल का आंसर अगेन डी आ गया है, नीरज चोपड़ा। ओके, और कोई? ओके, वेरी गुड। यहाँ पर आपका फिलहाल राइट आंसर हो जाएगा नीरज चोपड़ा। वरुण का आंसर आ गया है D, Buffy don't know sir, कोई बात नहीं, ग्रो अप इंडिया डी, ठीक है, वेरी गुड। आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा Neeraj Chopra. Neeraj Chopra Indian javelin thrower है जिन्होंने कि टोक्यो ओलंपिक्स के लिए यहाँ पर क्वालिफाई किया है, ठीक है ना। तो इसको अच्छे से याद रखना। और ये आपके कॉमनवेल्थ में गो, अ, इन्हें गोल्ड मेडलिस्ट, गोल्ड मेडल भी मिला था, ठीक है, इसको भी ध्यान रखना। नीरज चोपड़ा को कॉमनवेल्थ गेम्स में गोल्ड मेडल इन्हें यहाँ पर मिला हुआ है, ठीक है। चलो खैर अगले क्वेश्चन पर आते हैं। कॉमनवेल्थ गेम्स से आपके एसएससी में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, सीजीएल में भी पूछे गए हैं और आपके सीएचएसएल में भी पूछे, तो इसको ध्यान रखना, ये क्वेश्चन पक्का आएगा। चलो अगले नेक्स्ट वाला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। Indian Railways is to run 100% on electricity by which year? कौन से साल तक भारतीय रेलवे हन-, 100% रन करेगी इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर? 2022, 2024, 2030 एंड 2032। बताओ भाई फटाफट से क्या होगा यहाँ पर right answer A B C D में से। आंसर दिया करो भाई जल्दी जल्दी से, बहुत सारे क्वेश्चंस करने हैं भाई, ऐसे कैसे काम चलेगा। अ, कोई भी आंसर नहीं आया फिलहाल। देखो मैं आपको बता देता हूँ, ऐसे धीमे धीमे आंसर दोगे तो कहानी चल नहीं पाएगी, ठीक है। यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा 2024 और राहुल का आंसर आया सी, सी गलत है, और आदित्य का आंसर यहाँ पर करेक्ट है। आपका आंसर क्या होगा? 2030 ग्रो अप इंडिया का आया है, 2030 नहीं होगा, ठीक है ना। यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा 2024। 2024 तक जो इंडियन रेलवे है वो क्या करेगी, 100% इलेक्ट्रिसिटी पर चलेगी, लेकिन अब पता नहीं फिलहाल ये इनका क्या है, ये इन्होंने यहाँ पर अपना टारगेट रखा हुआ था, अभी पता नहीं आगे ये पूरा हो पाएगा नहीं हो पाएगा, वो अलग बात है, लेकिन फिलहाल आपका ये टारगेट रखा गया था, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। ये वाला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, who won the gold medal in women's 10 metre air rifle at the Meten cup. Meten cup में, अ, 10 मीटर एयर राइफल में किसने गोल्ड मेडल जीता है इन वुमेन्स केस, ठीक है ना। अगर मैं यहाँ पर वुमेन्स की बात करता हूँ, Anjum mod-, uh, Buffy 24 hours electricity so 2024, okay okay, ऐसे भी याद रख सकते हैं, ठीक है। अंजुम मुदगिल, अपूर्वी चंदेला, मेहुली घोष, मनु भाकर, ठीक है। बफी का बी आया है अपूर्वी, और आदित्य का ए, राहुल का डी, ठीक है भाई, सबके अलग अलग आ गए हैं, कोई सी भी बोल दो।
आ, देखो भाई, अब यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा किसी ने, ओके ग्रो अप इंडिया का बी आया, ठीक है। यहाँ पर आपका जो बी ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, अपूर्वी चंदेला, ठीक है। अपूर्वी चंदेला क्या है, एक इंडियन शूटर है जिन्होंने कि 10 मीटर एयर राइफल में जो मेटन कप हुआ है उसमें इन्होंने आ, क्या जीता है, गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है, इन वुमेन्स कैटेगरी। और अगर मैं बात करता हूँ ये जो आपका मेटन कप है कहाँ पर हुआ है, और ये आपका हुआ है ऑस्ट्रिया में, ठीक है ना। इसको नोट डाउन कर लेना कहाँ पर हुआ है, ये आपका ऑस्ट्रिया में ये आपका कंडक्ट हुआ है, ध्यान रहेगा क्या। आ, और इसके बाद मैं अब आता हूँ अगले क्वेश्चन पर। और हाँ, यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो चार इंडियन शूटर जो है वो ऑलरेडी आपके सिक्योर कर चुके हैं ओलंपिक का कोटा 2020 गेम्स के लिए जो आपका टोक्यो में खेलने, खेला जाने वाला है, ठीक है, इसको भी ध्यान रखना। चलिए खैर बढ़िया, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला वाला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, which state has recently launched मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना। कौन से स्टेट ने रिसेंटली लॉन्च किया है मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना? स्टडी I Q P D F से स्टडी है हमें। I don't get you grow up India. Which state has recently, अच्छा अच्छा ठीक है, वेरी गुड। यहाँ पर बफी का आंसर आया है यूपी, महाराष्ट्र, राजस्थान, उत्तराखंड, यूपी आ गया है, ठीक है भाई। और किसी कोई आंसर, वरुण का आंसर आ गया है यूपी, ठीक है। और, और किसी का कोई आंसर आना है तो बताओ भाई। यहाँ पर आपका राइट आंसर ठीक है, सभी अभी जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा यूपी। ओके वेरी गुड, यहाँ पर आपका राइट आंसर यूपी हो जाएगा। और यूपी गवर्नमेंट ने आपकी मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना जो है वो लॉन्च करी है, जो कि आपकी ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जनवरी को लॉन्च की गई थी। और अगर मैं इसकी बात करूँ ये अनाउंसमेंट किसने करी है, तो यूपी के पावर मिनिस्टर ने। अच्छा ये बताओ जरा मुझे, आपको ये अगर मैं स्टेट के अंदर थोड़ा चला जाता हूँ तो आपको ये नॉलेज है क्या कि यूपी के जो पावर मिनिस्टर है उनका नाम क्या है? यूपी के पावर मिनिस्टर का नाम क्या है, फटाफट से बताओ जरा मुझे, क्या आपको इसकी जानकारी है? एक बार मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है। अगर नहीं पता है तो वैसे बता देना, मैं आपको इसका आंसर बता दूंगा, ठीक है। Who is the fourth Indian to receive Australia's highest civilian honour, the Order of Australian Honour, ठीक है। तो ऐसे कौन से चौथी भारतीय बने हैं जो फोर्थ इंडियन है जिन्होंने ऑस्ट्रेलिया का फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन ऑनर जीता है, जिसको नाम दिया गया है the Order of Australia Honour. Answer आ रहा है आदित्य का ए नहीं पता है, वरुण को नहीं पता है, वफी का सी आ गया है, ठीक है। किरण मजूमदार शॉ, ठीक है। और बताओ भाई किसी का और कोई आंसर है? आदित्य का आंसर ए आया हुआ है, नैना लाल किडवई, किरण मजूमदार शॉ बी आ गया, ठीक है। सबने अलग अलग आंसर दे दिए हैं, कोई बात नहीं। यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा option number C, Kiran Mazumdar Shaw जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इन्हें हाईएस्ट अवार्ड मिला है ऑस्ट्रेलिया का और ये ऐसे चौथे भारतीय हैं, यानी कि अगर मैं आपसे बात करूँ प्रेजेंट टाइम में तो ये फोर्थ इंडियन है। इससे पहले तीन इंडियंस को जो ऑस्ट्रेलिया का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है ये ऑलरेडी मिल चुका है, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ ये कौन है आपके किरण मजूमदार शॉ, ये हैं आपकी बायोकॉन फाउंडर, ठीक है ना। क्या है ये आपकी बायोकॉन फाउंडर हैं, क्लियर है, इसको ध्यान रखना। आपसे अगर पूछ लिया जाता है कि आ, आ, जो किरण मजूमदार शॉ उनका क्या काम है या फिर इन्होंने क्या फाउंड किया, तो बायोकॉन को इन्होंने फाउंड किया था, क्लियर है। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। ये रहा आपके सामने, which country topped the 2019 democracy index. और इसके साथ में ये बताओ फटाफट से 2019 का जो डेमोक्रेसी इंडेक्स है वो कौन सी कंट्री ने यहाँ पर जीता हुआ है, टॉप किया है, है ना। और इंडिया की रैंक भी बताओ।
पैन गौरी लंकेश अवार्ड कौन जीता? चलो यहाँ पे ये बताओ, यहाँ पर जो कौन, which country topped the 2019 democracy index? Finland आया है, नॉर्वे, स्वीडन, आइलैंड, फिनलैंड आ गया, सी स्वीडन आ गया, ठीक है। और किसी का कोई answer? Norway, very good. Varun का आंसर आया है नॉर्वे। आपका यहाँ पर नॉर्वे जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ इंडिया की, तो इंडिया को यहाँ पर कौन सी रैंक मिली है ये भी बताओ। यहाँ पे इंडिया को यहाँ पर कौन सी रैंक मिली हुई है? आदित्य का आंसर आया है ए, वेरी गुड। यहाँ पर आपका राइट आंसर ए हो गया है। अब मुझे ये बताओ इंडिया की रैंक कौन सी है, इंडिया को यहाँ पर कौन सी प्लेस मिला है? हाँ जी, अम, किसी का कोई आंसर नहीं आया अभी तक, बताओ फटाफट से। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा इंडिया को मिली है फिफ्टी फर्स्ट रैंक, ठीक है। कौन सी रैंक मिली है इंडिया को? फिफ्टी फर्स्ट रैंक यहाँ पर मिली हुई है। और अगर यहाँ पर बात करें जो अपनी ग्लोबल डेमोक्रेसी इंडेक्स निकाला जाता है, ये किसकी तरफ से निकाला जाता है? निकाला जाता है इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट, ठीक है, E I U, economist intelligence unit की तरफ से ये आपकी जो लिस्ट है डेमोक्रेसी इंडेक्स की, ये निकाली जाती है। वरुण कुमार का आंसर आ गया 51, ठीक है, वेरी गुड। यहाँ पर क्या हो जाएगा? और अगर मैं बात करूँ सेकंड प्लेस की, सेकंड प्लेस पर आए आपका आइसलैंड, ठीक है ना, आइसलैंड को मिला है सेकंड वाला प्लेस। अगर मैं बात करूँ थर्ड प्लेस की, तो ये मिला है स्वीडन को, ठीक है, स्वीडन आया, स्वीडन आया है आपका थर्ड प्लेस पर। यू की हक कहाँ, ये क्या है भाई? Grow up India, I don't get you. अगले क्वेश्चन पर आते हैं, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखेंगे। Which ministry has recently launched Gati portal? कौन सी मिनिस्ट्री ने गति पोर्टल को लॉन्च किया है? Ministry of rail labour and employment, ministry of road transport and highways, ministry of rural development, ministry of housing and urban affairs. Okay, grow up India का बी आया है, ministry of road transport and highways, ठीक है। और कोई आंसर यहाँ पे? तो ये जो है यहाँ पर आपका बी, ओके, वरुण का आंसर भी बी आ गया, वेरी गुड। यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ministry of road transport and highways जो है ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिसने आपका एक ऑनलाइन पोर्टल है गति पोर्टल नाम का ये लॉन्च किया हुआ है। और इसके अंदर क्या होगा कि इसके अंदर ये जो N H I, N H A I होता है आपका national highway authority of India, इसने इसको बेसिकली लॉन्च किया। और आपका जितने भी प्रोजेक्ट चलते हैं रोड वाले, यहाँ पर आपके कॉन्ट्रैक्टर्स को जो भी इश्यू वगैरह होता है, गति मीन सर ये आपका कुछ नहीं, बस एक पोर्टल का नाम है, ठीक है ना, पोर्टल का नाम है गति, ठीक है, क्लियर है। और अगर मैं बात करूँ ये लॉन्च किसने किया है, तो ये किया है नितिन गडकरी ने, ठीक है, इसने किया है नितिन गडकरी। किसने किया है? नितिन गडकरी ने किया है। और ये नितिन गडकरी हैं कौन, ये भी बताओ यहाँ पर, नितिन गडकरी कौन है? नितिन गडकरी हैं अपने यूनियन मिनिस्ट्री जो है यूनियन मिनिस्टर हैं ये। आ, किसी का कमेंट नहीं आया। लॉन्गेस्ट एनएच क्या है? ओके, ये बताओ पहले नितिन गडकरी जो है यहाँ पर अपने कौन से मिनिस्टर हैं, कौन से यूनियन मिनिस्टर हैं, बताओ भाई फटाफट से।
किसी का आंसर नहीं आ रहा है। कौन से यूनियन मिनिस्टर हैं, कौन सी मिनिस्ट्री के? फटाफट से बोला करो यार। आ, रोड मंत्री। <laughs> ओके वो रोड, ये क्या है, देसी तरीका है, रोड मंत्री। हाँ जी, चलो ठीक है, यहाँ पर अपना राइट आंसर हो जाएगा रोड मंत्री, आ, यानी कि मिनिस्ट्री, आ, मिनिस्ट्री ऑफ रेल, आ, जो अपने ट्रांसपोर्ट है इसके यहाँ पर ये मिनिस्टर है, ठीक है, ministry of road transport and highways. Clear है? चलो आ, ठीक है, अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे। Who is to get Knight of the Order of Arts and Letters from French government? किसको मिलेगा Knight of the Order of Arts and Letter from French government? बताओ भाई फटाफट से। हेलो, आ, क्या मैं ऑडिबल हूँ आपको? एम आई विजिबल? क्या मैं विजिबल और ऑडिबल हूँ आपको यहाँ पे? आ, हेलो एवरीवन, अगर मैं आपको आ, सुनाई दे रहा हूँ या फिर आ, मेरी वॉइस वगैरह आ रही है तो एक बार थम्स अप कर देना, ठीक है। बीच में I think network का कुछ इशू हो गया था। बोलो भाई फटाफट से। हाँ, ये ऑडिबल सर, ओके ओके। देखो यहाँ पर अपना क्या है, ठीक है, who is to get Knight of the Order of Arts and Letters from French government? French government से जो आपका Knight of the Order and Arts Letter है ये किसको मिलेगा? Valmik Thapar, Jennifer Kendal, Neetu Singh and Sanjana Kapoor. D D D Sanjana Kapoor यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर आपका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा, आ, और किसी का भी आंसर है तो फटाफट से दे दो भाई। आ, ठीक है, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा संजना कपूर, जो कि ऑप्शन नंबर डी है, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इन्हें जो है, हाँ एक और इंपॉर्टेंट बात है इनके लिए, ये संजना कपूर कौन है? ये है आपकी डॉटर ऑफ शशि थरूर, ठीक है ना। ये शशि थरूर की बेटी हैं और सॉरी शशि कपूर, ठीक है, थरूर की नहीं, शशि कपूर की, जो कि इंडियन एक्टर है, ठीक है। आपको पता होगा बॉलीवुड के एक्टर हैं ये बहुत पुराने, इनकी बेटी है संजना कपूर, इनको Knight of the Order of Arts and Letter मिला है, कहाँ से? फ्रेंच गवर्नमेंट की तरफ से ये अवार्ड होता है, ठीक है ना। चलिए खैर, यहाँ पर अगले क्वेश्चन पर आते हैं। ये रहा आपके सामने अगला question, who presented the I C C W National Bravery Award 2019? I C C W National Bravery Award 2019 किसको मिला है? फटाफट से बताओ, जल्दी जल्दी यहाँ पे आंसर दो भाई सभी लोग।
किसने यहाँ पर इसको प्रेजेंट किया है? अच्छा, ये कभी भी अपने नेशनल ब्रेवरी अवार्ड्स हो जाते हैं, ये जो भी हो जाते हैं, ये हमेशा प्रेसिडेंट देता है, ठीक है ना। ये हमेशा ध्यान रखना अपने कैसे जो भी इस टाइप के आपके अवार्ड्स होते हैं, ब्रेवरी अवार्ड हो गया, फिर आपका चिल्ड्रन करेज अवार्ड हो गया, ये सारे के सारे प्रेसिडेंट देते हैं, ठीक है ना। वरुण का भी आंसर रॉन्ग हो गया। यहाँ पर जो है ये आप याद रखो, कभी भी आपका ब्रेवरी अवार्ड हो गया या फिर आपका ऐसा चिल्ड्रन को कोई अवार्ड देना है, बच्चों को अवार्ड देना है, तो ये हमेशा प्रेसिडेंट देते हैं, जो कि इस टाइम पर रामनाथ कोविंद है, ठीक है ना। और अगर मैं बात करूँ ये आपका नेशनल ब्रेवरी अवार्ड किसको मिला है इस टाइम का, तो ये मिला है मोहम्मद मोहसिन को, ठीक है ना। किसे मिला है? मोहम्मद मोहसिन को। क्लियर है, इसको याद रखना, मोहम्मद मोहसिन को, जो कि एक सिक्सटीन ईयर्स बॉय है, ठीक है ना। क्लियर है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अच्छा, ये इन्हें क्यों दिया गया है? ये आपका केरला को बिलोंग करते हैं, अगर मैं इसकी बात करूं ये केरला को बिलोंग करते हैं और इन्होंने क्या किया है फ्लड में, मेरा आंसर सही है, हाँ ग्रो अप इंडिया, बिल्कुल very good. Sunday sir I have wonderful teams, okay. देखो यहाँ पर आपका क्या है, केरला है, यहाँ पर आ, केरला से ये बिलोंग करते हैं और इन्होंने क्या किया, अपने तीन दोस्तों को बचाया था इस समुद्र में जब गिर गए थे इनके फ्रेंड्स, तो उनको यहाँ पर इन्होंने बचाया था, इसलिए इनको यहाँ पर ब्रेवरी अवार्ड मिला है, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, what is India's rank in 2020 global talent competitive index? बताओ भाई फटाफट से। That guy belongs to Kochi, I think ये हाँ कोची में आपका बिलोंग करता है, अगर मैं प्लेस के लिए स्पेसिफिक जाऊँ, और वैसे ये केरला के हैं, ठीक है। He saves many life, या ओके वेरी गुड। यहाँ पे आंसर दो, what is India's rank in 2020 global talent competitiveness index? 36, 49, 64, 72। Glow grow up India का आंसर आया है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 49, ठीक है। वैसे इस बार ये आपका रॉन्ग हो गया है, ये इसको मैं हटा ही देता हूँ, ठीक है। अब बताओ कौन सा आंसर होगा यहाँ पे। बफी का आंसर है 36, ये भी यहाँ से हटा दो। बताओ फटाफट से क्या होगा यहाँ पर राइट आंसर, 64 या 72, अब तो दो ही ऑप्शन है। वरुण का आंसर आया 36, नहीं भाई ये दोनों हटा ही दिए मैंने यहाँ से, ये लो। रविकांत का 49, अरे क्या कर रहे हो, ये मैंने हटा दिया यहाँ से, ये हटा दिया है, ठीक है। बोलो फटाफट से। ग्रो अप का आ गया आंसर सी, वरुण का आ गया सी, और ये सबका गलत, ठीक है, ये भी हटा दिया। क्या बचा है 72। आदित्य का आंसर बिल्कुल करेक्ट है, आपका आंसर हो जाएगा सेवेंटी सेकेंड। इंडिया की रैंक कितनी आई है, सेवेंटी सेकेंड रैंक आई है 2020 ग्लोबल टैलेंट कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स में, और इसमें सबसे पहली रैंक जो आई है वो आई है स्विट्जरलैंड की, ठीक है ना। टॉप किसने किया है, स्विट्जरलैंड ने यहाँ पर आपका टॉप किया हुआ है, ठीक है। ओके, वरुण का आंसर आ गया 72, वेरी गुड। यहाँ पर किसने टॉप किया है, स्विट्जरलैंड ने इसको टॉप किया। अगर मैं बात करूँ कितनी कंट्रीज ने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया था, तो 132 कंट्रीज ने जो यहाँ पर आपका पार्टिसिपेट किया था। और अ, पहली रैंक तो आ गई स्विट्जरलैंड की, दूसरी रैंक आई आपकी यूएसए की, और तीसरी रैंक आई है सिंगापुर की, ठीक है। तो ये यहाँ पर आपकी फर्स्ट सेकंड थर्ड रैंक भी हो गई, इसको एक बार लिख लेना, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो या फिर लिख लो, कुछ भी करो लेकिन ये कर लेना, ठीक है। और एक बात और, ये जो ग्लोबल टैलेंट कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स है ये रिलीज कौन करता है, कौन इसको यहाँ पर लॉन्च कर रहा होता है, ठीक है ना। तो इसको लॉन्च करता है I N S E A D, ठीक है। ये जो आपका ऑर्गेनाइजेशन है इसका नाम है I N S E A D, ठीक है। ये आपका जो है लॉन्च करता है इसको, क्लियर है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, which state has won Khelo India Youth Games championship trophy.
खेलो इंडिया चैंपियंस ट्रॉफी से स्टेट ने यहाँ पर जीती हुई है, बताओ फटाफट से। अच्छा एक हिंट दे देता हूँ यहाँ पर, जो इस बार का 2019 वाला जो यूथ गेम्स है वो सेम स्टेट ने जीता है जिसने पिछला वाला जीता था। ग्रो अप इंडिया, बफी, आप रात भर पढ़ाओ मैथ्स, हाँ ठीक है, किसी दिन करते हैं प्लान, ठीक है। यहाँ पर क्या आंसर आ गया है, महाराष्ट्र आ रहा है, ठीक है, वेरी गुड। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। एंड, uh, महाराष्ट्र में ये जो है कितने मेडल अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर टोटल, uh, ये tw-, uh, 256 जो है मेडल्स महाराष्ट्र ने अकेले जीते हुए हैं, जिसमें कि आपके 78 गोल्ड हैं, ठीक है ना। आजकल ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जा रहे हैं अंदर भी। वरुण का आंसर आया सी, सबका सी आ गया, ठीक है, शाबाश, वेरी गुड। और अच्छा एक बात और बताओ, ये मैंने आपको कल या परसों ही बताई थी, ठीक है। रविकांत का ए आ रहा है, नहीं भाई ए नहीं होगा, ठीक है। ग्रो अप इंडिया का 216 हो गया, नहीं 216 नहीं है, ये आपका 256 है, ठीक है। 256 टोटल मेडल यहाँ पर मिले हैं, 16 स्क्वायर, वेरी गुड। तो यहाँ पर एक बात और बताओ, ये जो खेलो इंडिया आपकी गेम्स है ये कौन से प्लेस पर ऑर्गेनाइज हुए थे, ये और बता दो फटाफट से मुझे, कहाँ पर ऑर्गेनाइज हुए थे। ये मैंने आपको 2 दिन लगातार रिवाइज करवाई ये वाली चीज़, अगर अब किसी ने गलत किया ना तो फिर देखना तुम, यहीं से मैंने तुमको लोगों को उठा के फेंका। बताओ जरा इसका राइट आंसर क्या होगा। गुवाहाटी, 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 ठीक है, वेरी गुड। तो यहाँ पर अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा, गुवाहाटी हो जाएगा, ठीक है ना। क्लियर है भाई सभी को? हाँ जी, आ, ठीक है, सभी को क्लियर है। चलो ओके, आ, गुवाहाटी हो गया, और किसी का आंसर नहीं आ रहा, ठीक है ना, गुवाहाटी है। यहाँ पर आपका गुवाहाटी कहाँ पे, असम में है, ठीक है। चलो खैर, आ, अब अगर मैं यहाँ पर आपसे बात करता हूँ, ओके सेकंड रैंक किसकी आई है? सेकंड रैंक डियर यहाँ पर हरियाणा की आई है, ठीक है। इसका एक बार आप नोट डाउन कर लो। सेकंड रैंक आई है हरियाणा की वरुण, और आपकी थर्ड रैंक आई है दिल्ली की, ठीक है। इसको भी आप एक बार लिखना चाहो तो लिख लो, ठीक है। सेकंड रैंक किसकी आई है? हरियाणा की आई है। और मैं बात करूँ आपसे यहाँ पर हरियाणा की, तो हरियाणा को कितने गोल्ड मिले हैं? 68 गोल्ड मिले हैं, ठीक है। हरियाणा को 68 गोल्ड मिले हैं और आपके 60 सिल्वर मिले हैं यहाँ पे, ठीक है। और अगर मैं दिल्ली की बात करूँ तो दिल्ली को 39 गोल्ड मिले हैं और 36 सिल्वर मिले हैं। इसको भी आप एक बार लिखना चाहो तो लिख लो, ठीक है, काम की बात है। Grow up India, I am from West Bengal, okay dear, ठीक है ना वरुण, क्लियर हो गया। इसको आप एक बार लिख लेना, ठीक है, आ, और अब कोई इश्यू नहीं आएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा आपके सामने, Ekaterini Sakel, Sakellaropoulou is the first Indian woman, first woman president of which country? India की मैं हर जगह नाम लगा देता हूँ, है ना। Ekaterini Sakellaropoulou is the first woman president of which country? Karnataka. Okay, Ravikant Singh Karnataka से हैं, ओके ओके डियर, welcome. देखो यहाँ पे क्या है, ग्रीस होगा, इटली होगा, पोलैंड होगा, क्रोएशिया होगा। आंसर आया है ग्रीस, ओके, सी आंसर आ गया, पोलैंड आ गया। चलो खैर यहाँ पे बताओ, और लोग बताओ यहाँ पे फटाफट से आंसर दो।
ठीक है, यहाँ पर आपका खैर राइट आंसर होगा, बफी ने यहाँ पर राइट आंसर दिया है, ग्रीस आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये पहली वुमेन प्रेसिडेंट बनी है ग्रीस की, नाम है इनका एकातेरिनी और इनका जो सरनेम है थोड़ा सा डिफिकल्ट है पढ़ने के लिए, एक बार देख लेना, ठीक है ना। चलो वरुण का आंसर भी करेक्ट आ गया, शाबाश। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखेंगे आपके सामने ये रहा, India's first e waste clinic is to be inaugurated in which country? Okay Ravikant, very good. यहाँ पर आपका क्वेश्चन है, India's first e waste clinic is to be inaugurated in which city? India का जो पहला ई वेस्ट क्लिनिक है वो कौन से सिटी में ऑर्गेनाइज किया जाएगा? बफी का आंसर आया है New Delhi, grow up India, B Bhopal, okay और बताओ भाई। ठीक है, यहाँ पर आपका खैर राइट आंसर होगा भोपाल आपका। ओके वरुण का भी आंसर आ गया भोपाल, ठीक है शाबाश। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा भोपाल, दिल्ली, न्यू दिल्ली अपना यहाँ पर राइट आंसर नहीं होगा, ठीक है। तो इसको आप एक बार अच्छे से देख लेना। और ये इंडिया का ऐसा पहला जो है ई वेस्ट क्लिनिक आपका होने वाला है, ठीक है। और फिलहाल ये आपका अभी क्या चल रहा है, ट्रायल पे चल रहा है, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, चलिए खैर अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, what is the theme of international day of education 2020? International education Ahmedabad नहीं होगा रविकांत, यहाँ पर है what is the theme of international day of education 2020, इसकी थीम बताओ भाई। ये है आपके सामने चारों option A B C D, बताओ इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। बफी का आंसर आया है डी, ओके। और किसी का कोई आंसर? um, और किसी का कोई आंसर आ ही नहीं रहा है। हाँ जी, ग्रो अप इंडिया का सी आ गया, वरुण का सी आ गया, ठीक है, वेरी गुड। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। तो यहाँ पर थीम रही है learning for people, planet, prosperity and peace, ठीक है। ये आपका इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन की थीम रही है। और अच्छा, ये आपका कौन सी डेट को मनाया जाता है ये और बता दो फटाफट से, कौन सी डेट को ये मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी को, ठीक है। ध्यान रखना कब मनाया जाता है अपना, ये ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जैन को मनाया जाता है। और ठीक है ना, ये अपना बेसिकली एजुकेशन को टारगेट करके यहाँ पर हम इसको देख रहे होते हैं, ठीक है। थीम वगैरह सारी क्लियर हो ही गई है, बस आपके लिए ये दो चीज़ें यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन पर आता हूँ, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, national voters day is observed on which date? National voters day कौन सी डेट को मनाया जाता है, बताओ भाई फटाफट से इसको। नेशनल वोटर्स डे कौन सी डेट को मनाया जाता है? राष्ट्रीय मतदाता दिवस भी हम इसको बोल रहे होते हैं। अच्छा ये बात और बताओ मुझे कि आ, ये जो है अपना नेशनल वोटर्स डे वो कब शुरू हुआ था मनाना? ओके वरुण का आंसर आया है twenty four, grow up India C C. Sir मेरा मैसेज लेट क्यों जाता है? वरुण का आंसर आ रहा है सर मैथ प्रैक्टिस करना होगा। हाँ मैथ की प्रैक्टिस करेंगे आप लोग ना, एक आ, दो दिन वेट करो, मैथ का बहुत ही ज़बरदस्त सेशन आने वाला है, एक ही क्लास में सब कुछ रिवाइज करवा दूंगा, ठीक है। आ, ठीक है ना। खैर यहाँ पर आंसर्स आ गए हैं ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव, तो राइट आंसर ना ट्वेंटी फाइव होगा, ट्वेंटी फोर नहीं होगा। किसने दिया है? वरुण ने। तो डियर यहाँ पर याद रखना ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जैन को जो है नेशनल वोटर्स डे राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। अच्छा ये शुरू कब हुआ था? हमने मनाना इसे शुरू किया था ट्वेंटी इलेवन को, ठीक है। आपको याद होगा जब आप लोग स्कूल वगैरह में थे तो उस टाइम पर आपके स्कूल में ये इन्फॉर्मेशन लेके आते थे आपके प्रिंसिपल या फिर टीचर्स वगैरह कि अब जो है हम नेशनल वोटर्स डे मना रहे होंगे, ठीक है। तो तब से ही हमने इसको सेलिब्रेट करना शुरू किया है।
अगले क्वेश्चन पर आते हैं। थीम क्या था नेशनल वोटर्स डे का? अच्छा बताओ, यहाँ पर किसी को पता है क्या नेशनल वोटर्स डे का थीम क्या था? आ, फटाफट से एक बार मुझे आंसर दो यहाँ पर। किसी का आंसर नहीं आया। Sir I use to take mock test daily but my marks can't improve, what can I do, English वालों। ठीक है, आप एक बार ना टेलीग्राम पे मैसेज करना, ठीक है, वहाँ पर अभी या फिर क्लास के बाद में हम इस बारे में बात करेंगे, ठीक है, मॉक के बारे में। फिलहाल यहाँ पर ये बताओ नेशनल वोटर्स डे का एक बार थीम, किसी को नहीं पता है ना? तो देखो इसका एक इस बार थीम रहा है इलेक्टोरल, इलेक्टोरल लिख लो इसको अच्छे से, ठीक है, आ सकता है, electoral, electoral literacy, electoral literacy for stronger democracy, ठीक है ना, ध्यान रखना क्या है आपका, electoral literacy for stronger democracy, democracy. एक बार आप जाके टेलीग्राम पे जो चैनल का नाम है उसको सर्च करना, ठीक है, PANACEA for COMPETITIVE EXAMINATIONS, आपको सेम लोगो वाला मिलेगा, वहाँ पर जाकर के आप एक बार चेक कर लेना, वहाँ पर आपको डिस्कशन वाला टैब मिलेगा, ठीक है, वहाँ पर आप एक बार अपना डाउट बोल देना, वहाँ पर हम डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। चलो खैर अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, which of the following will develop national data and analytics platform. कौन सी यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन जो है वो आपका national data for analytics platform develop करेगी, यानी कि N D A P. N D A P कौन सा प्लेटफॉर्म यहाँ पर जो है, आ, इसको यहाँ, आ, कौन सा ऑर्गेनाइजेशन इसको डेवलप कर रहा होगा, बताओ जरा फटाफट से। ग्रो अप इंडिया का आंसर आया है बी, नीति आयोग, ठीक है भाई, और कोई? आ, और किसी का कोई आंसर नहीं आया है? चलो खैर मैं इसका बता देता हूँ, आपका राइट आंसर जो है वो नीति आयोग हो जाएगा। नीति आयोग ने क्या किया है, वो डेवलप किया है आपका national data and analytics platform, ठीक है ना। ये आपका एन डी ए पी जो है वो रिलीज करा गया है, जो वाइस चेयरमैन है नीति आयोग के, इनका नाम नोट कर लेना, डॉक्टर राजीव कुमार, ठीक है ना। डॉक्टर राजीव कुमार कौन है, वाइस प्रेसिडेंट हैं या फिर वाइस चेयरमैन है आपकी नीति आयोग के, क्लियर है। चलो खैर अगले क्वेश्चन पर आते हैं। ये वाला रहा आपके सामने अगला question, international summit on women in S T M E was held in which city. और ये एस टी एम ई क्या होता है, इसका फुल फॉर्म भी आप देख रहे होंगे, ठीक है ना। बताओ जरा इसका फटाफट से आंसर दो, बहुत ही धीमे धीमे नहीं चल रही है आज, मतलब मुझे इतने सारे क्वेश्चन कराने हैं, पता नहीं आप लोगों का ऐसे हिसाब किताब रहेगा, कैसे काम चलेगा। International summit on womens in STEM was held in which city. Grow up India का आंसर आया है सी, और uh, ठीक है इसका राइट आंसर सी नहीं होगा, ठीक है, uh, आपका राइट आंसर हो जाएगा न्यू दिल्ली, ठीक है। जो इंटरनेशनल समिट है वुमेन का, अच्छा एस टी एम ई क्या होता है, और उनका आंसर आया है बी, वेरी गुड, ठीक है। तो देखो इसका राइट आंसर, ये जो एस टी एम ई होता है, एस टी एम ई का मतलब होता है साइंस। देखो एस से हो जाएगा आपका साइंस, टी से हो जाएगा आपका टेक्नोलॉजी, ई से हो जाएगा आपका इंजीनियरिंग और एम से हो जाएगा मैथ्स, ठीक है ना। ये आपके, अ, पाँच चार सेक्टर है, ठीक है, जिनमें आपका ये इंटरनेशनल समिट हुआ है वुमेन्स के ऊपर। कौन सी सिटी में हुआ है आपका इंटरनेशनल समिट है और ये आपका न्यू दिल्ली में हुआ है। ये आपके लिए थोड़ी सी इंपॉर्टेंट बात हो जाती है। अगले क्वेश्चन पर आता हूँ। अच्छा, कहाँ पर हुआ है? तो ये इंडिया, अ, हैबिटेट सेंटर में हुआ है, ठीक है ना, India habitat centre New Delhi में, ठीक है। ये थोड़ी सी इंपॉर्टेंट बात हो गई। अगले क्वेश्चन पर आता हूँ। अगर नेक्स्ट वाला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, who is the chief guest on Republic Day? बताओ जरा, ये तो अभी मैंने आपसे पूछा भी था, कौन थे रिपब्लिक डे के टाइम पर अपने चीफ गेस्ट? सबको पता होना चाहिए। अगर अभी किसी ने आपका गलत आंसर दे दिया ना यहाँ पे, बोलो फटाफट से। रिपब्लिक डे में बफी का आंसर आ गया डी, ठीक है, वेरी गुड। और लोग आंसर दो भाई। आ, शोभन करके आया है डी डी डी, ठीक है, वेरी गुड। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, जायर बोल्सोनारो। वेट अ सेकेंड, आपका राइट आंसर हो जाएगा जायर बोल्सोनारो, जो कि प्रेसिडेंट है कहाँ के हैं? ब्राजील के। यहाँ पर आप ये जो है प्रेसिडेंट है, ठीक है ना, याद रखना इसको जिन लोगों को याद नहीं है, ठीक है। वरुण का आंसर वेरी गुड, ब्राजील हो गया, ठीक है, शाबाश। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, which is the following has announced its exit from the European Union? कौन सी कंट्री ने एग्जिट कर लिया है यूरोपियन यूनियन यानी कि ईयू में से? ऑप्शंस हैं जर्मनी, स्विट्जरलैंड, यूके, फ्रांस। बताओ भाई फटाफट से क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पे। आ, बताओ भाई फटाफट से क्या आंसर हो जाएगा। ओके, यूके, यूके, शोभन का आंसर आ गया, वरुण का आ गया, ठीक है, शाबाश। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा यूके। तो यूके ने क्या किया, एग्जिट कर लिया है यूरोपियन यूनियन से, ठीक है ना, इसको याद रखना, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट इवेंट हो जाता है अपने लिए। ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन। अरे ये तो सेम क्वेश्चन आ गया, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। हाँ, ये रहा आपके सामने अगला question, India with which country has sign to upgrade Ashuganj Akhaura road? Shovan कर का आंसर आया है ब्रेक्सिट। ओके, आ, ठीक है, सॉरी यूके, हाँ ठीक है। यहाँ पर आप ये वाला क्वेश्चन देखो, India with which country has sign to upgrade Ashuganj Akhaura road? Ashuganj Akhaura road कौन सी कंट्री के साथ इंडिया ने यहाँ पर आपका साइन किया है अपग्रेड करने के लिए? आ, शोवानकर का आंसर है बी भूटान, ठीक है, बफी का भूटान आ गया है। चलो खैर, यहाँ पर आपको राइट आंसर ना भूटान नहीं होगा, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बांग्लादेश। बांग्लादेश के अंदर आपका आशुगंज अखौरा रोड आता है, ठीक है। अखौरा कहाँ पर है? ये आपका बांग्लादेश के अंदर है, क्लियर है, ध्यान रखना कहाँ पर ये आपका बांग्लादेश के अंदर है। और इंडिया क्या करेगा, इस रोड को क्या पूरे के पूरा ये जो पूरी बेल्ट आएगी ना, इसको ये अपग्रेड कर रहा होगा इंडिया मिलकर के, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट बात हो गई। और वरुण का आंसर आया है बी, नहीं बी नहीं होगा, ठीक है, आ, सी होगा अपना बांग्लादेश, ठीक है। क्या होगा भाई, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। बांग्लादेश के साथ जो है इंडिया ने मिलकर के ये, आ, यहाँ पर क्या करने वाले हैं, फोर, फोर लेन हाईवे जो है इसको यहाँ पर ये लाके लेने वाले हैं, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो यहाँ पे।
ये रहा, who was honoured with the best spoken word album for the year award at 2020 Grammy awards. अच्छा, 2020 ग्रैमी अवार्ड्स में किसने जीता है आपका बेस्ट स्पोकन वर्ड एल्बम, बताओ फटाफट से। Gayle King, Michelle Obama, Oprah Winfrey and Hillary Clinton. एक तो पहली बात तो यह है कि आपका ग्रैमी अवार्ड्स हैं, दूसरा बात जिसने जीता है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सन है। बफी का आंसर आया है सी, शोवानकर का ए, किसी ने राइट आंसर नहीं दिया, ये भी गलत है, ये भी गलत है। और बताओ, और किसी का कोई आंसर नहीं आ रहा है। वरुण का आंसर आया है बी, वेरी गुड। यहाँ पर मिशेल ओबामा को अवार्ड मिला है जो कि फर्स्ट वुमेन रह चुकी हैं अमेरिका की, ठीक है। रविकांत का बी आ गया, आदित्य का सी आ गया, मिसेज ओबामा, ठीक है, वेरी गुड। यहाँ पर आपका मिशेल ओबामा जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इन्हें यहाँ पर ग्रैमी अवार्ड में बेस्ट स्पोकन वर्ड एल्बम का अवार्ड मिला हुआ है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, ये आप बहुत ही अच्छे से ध्यान रखना, ठीक है, क्वेश्चन आने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं। खैर अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। अच्छा, ये जो ग्रैमी का अवार्ड जो है ये आपका सेरेमनी हुई कहाँ पे थी, है ना। ग्रैमी अवार्ड जो आपको दिए गए हैं ये कौन से प्लेस पर दिए गए थे, तो ये ध्यान रखना, ये आपके लॉस एंजलिस में जो है दिए गए हैं, लॉस एंजलिस में। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन, ये तो सेम क्वेश्चन हो गया। अगला क्वेश्चन ये रहा, which web series created Guinness World Record for being the biggest team of musicians to perform live ever. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, बताओ भाई, मिर्जापुर को मिला है कि सेक्रेड गेम्स को मिला है कि लैला को मिला है या the forgotten army को। अब कुछ लोगों का मन कर रहा होगा यहाँ पे मिर्जापुर जो है सिलेक्ट कर दें, हाँ भाई, तो मन के घोड़ों को थोड़ी सी लगाम दें और इसका राइट आंसर यहाँ पर आप लोग कमेंट करिएगा। आ, वरुण का आंसर आया है सी मिर्ज़ापुर, बफी का डी, अरे मिर्ज़ापुर नहीं है, ठीक है। वरुण का आंसर आ गया सी, डी आ गया, ठीक है। वरुण का आंसर यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। The forgotten army की जो वेब सीरीज है उन लोगों ने गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड में अपना नाम यहाँ पर दर्ज कराया है। मिर्ज़ापुर नहीं है भाई, मिर्ज़ापुर नहीं है, कंट्रोल, ठीक है, सीजन 2 भी आ जाएगा। यहाँ पर जो है the forgotten army को मिला है। आ, ये क्या है, बिगेस्ट टीम ऑफ म्यूजिशियन इन्होंने इन्होंने परफॉर्म किया है लाइव, ठीक है ना। और अगर मैं बात करूँ ये जो the forgotten army है ये डायरेक्ट किसने करी है, तो कबीर खान ने, ठीक है ना। किसने करी है, कबीर खान ने। I think Kabir Khan ने, आ, टाइगर जिंदा है भी की थी, है ना, टाइगर वाली जो मूवी सीरीज है वो कबीर खान ने यहाँ पर डायरेक्ट करी है। क्लियर है, ध्यान रहेगा ना। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, चलो ठीक है, क्लियर हो गया, किसी का कोई डाउट? अच्छा, और ये जो सीरीज आपकी the forgotten army कौन से प्लेटफॉर्म पर आई है, अमेजॉन प्राइम पर आई है, ठीक है ना, अमेजॉन प्राइम पे, ये भी ध्यान रख लो, हो सकता है पूछ लिया जाए, ठीक है, आजकल ऐसे का कोई भरोसा है नहीं। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, ये रहा आपके सामने, India's first under water metro project is to start soon in which city. कौन से सिटी में इंडिया का सबसे पहला अंडर वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट लेकर के आया जाएगा, बताओ भाई। शोवानकर का आंसर आया है सी, कोलकाता, ठीक है। और बताओ, तो आ, और किसी का कोई आंसर आ नहीं रहा है। शोभानकर का सी आ गया, चेन्नई आ गया, सी आ गया। चेन्नई यहाँ पर राइट आंसर नहीं है। आ, वरुण का डी आ गया, डी भी नहीं है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा कोलकाता, ठीक है ना। कोलकाता में जो है इंडिया की सबसे पहली, रविकांत का सी आ गया, ठीक है, शाबाश। देखो यहाँ पे इंडिया का जो सबसे पहला अंडर वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट है वो कहाँ पर आपका लॉन्च किया जा रहा है, तो ये लॉन्च किया जा रहा है कोलकाता में, ठीक है। ध्यान रहेगा सभी को, अच्छे से इसको देख लो। जो आपका कोलकाता मेट्रो रेल कॉरपोरेशन है वो जल्दी ही शुरू करेगा अपना प्रोजेक्ट, जिसके अंदर ये क्या कर रहे होंगे, अंडर वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट लाएंगे। और ये कौन सी रिवर के ऊपर, कौन सी रिवर के नीचे होगा, तो ये होगा हुगली रिवर में, नीचे क्या रिवर के अंदर इन होगा, ठीक है ना, इन रिवर। तो ये हुगली रिवर में लेके आया जाएगा, ठीक है। ये दोनों बातें आप ध्यान रखिएगा। और हाँ, एक बात और, अगर मैं बात करूँ ये जो आपका प्रोजेक्ट चलेगा इसमें लोन किससे लिया गया है, under Hooghly river, very good, Shovan का आंसर करेक्ट आया है। और अगर मैं बात करूँ ये, आ, किससे लोन लिया जा रहा है, तो ये लिया जा रहा है जापान इंटरनेशनल कॉपरेशन एजेंसी, ठीक है ना, जिसका नाम जीका है। जीका से ये लोन लिया जा रहा है, हुगली नदी, शाबाश। ये देखो जीका हो गया, जापान इंटरनेशनल कॉपरेशन एजेंसी, ध्यान रखना, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन। देखो, Ganga Yatra under Namami Gange mission recently begin from which city. जो गंगा यात्रा है नमामि गंगे मिशन के लिए वो कौन सी सिटी से रिसेंटली, रिसेंटली बिगिन हुई, यानी कि स्टार्ट हुई है, ठीक है। बताओ फटाफट से, किसी का कोई आंसर नहीं आया अभी तक, फटाफट से जरा आंसर दे दो। शोभानकर का आंसर आ गया है बी, ओके, वाराणसी, ठीक है। और बताओ, तो वाराणसी यहाँ पर आपका राइट आंसर खैर नहीं है, वाराणसी को यहाँ से हटा देते हैं, रविकांत ने भी दे दिया, गलत है ये, ठीक है, हटा दिया मैंने यहाँ से। और बताओ, आ, देखो गंगा रिलेटेड है, इसका मतलब ये नहीं है कि वाराणसी होगा, इस तरीके से कंफ्यूज किया जाता है, ठीक है। वाराणसी यहाँ पर राइट आंसर नहीं है, राइट आंसर आपका बिजनौर होगा, ठीक है। बिजनौर से जो है ये आपकी नमामि गंगे, वरुण का आंसर आया है सी, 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 सही, सी आने लगा है, सी आंसर नहीं है, ठीक है, बरेली भी नहीं है। राइट आंसर है अपना बिजनौर। बिजनौर से जो है योगी आदित्यनाथ जी ने यहाँ पर नमामि गंगे मिशन के अंदर जो अंतर्गत जो गंगा यात्रा है उसको लॉन्च कर दिया है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। और लॉन्च किसने किया है, सीएम योगी ने, क्लियर है, योगी आदित्यनाथ जो कि यूपी के सीएम है, ठीक है। और ठीक है, और इसके अलावा कौन है यहाँ पर आपके उत्तराखंड के सीएम भी प्रेजेंट थे, त्रिवेंद्र सिंह रावत, ठीक है ना। शवान का आंसर, ठीक है, चलो खैर अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, who won the Padma Shri in agriculture field. Agriculture field में पद्मश्री किसको मिला है, फटाफट से बताओ भाई जरा, आज भी स्लो मतलब सेशन चल रहा है। पद्मश्री एग्रीकल्चर फील्ड में किसको मिला है? संजीव बिका चांदनी, ओके, सी आंसर आ रहा है, सी सी सी, ठीक है। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चिंथाल।
Wait a second, Chintala Venkat Reddy, इनको एग्रीकल्चर की फील्ड में। वरुण का आंसर बी आया है, बी नहीं होगा डियर यहाँ पर, दमयंती बेसरा को नहीं मिला है, ये आपका एग्रीकल्चर फील्ड में पद्मश्री मिला है चिंथाला वेंकट रेड्डी को, ठीक है ना, ध्यान रखना इस बात को। और अगले क्वेश्चन पर आते हैं। और अच्छा, ये इनको कब दिया, ये अवार्ड जो है आपके पद्मश्री वाले, ये कब अनाउंस किए गए थे? रिपब्लिक डे में ये आपके अनाउंस किए गए थे, ठीक है, रिपब्लिक डे को। क्लियर है? अगले क्वेश्चन पर आते हैं, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखेंगे। ये रहा आपके सामने अगला question, who has been appointed as India's ambassador to USA? USA के लिए जो इंडिया के एम्बेसडर हैं वो कौन है? तरनजीत सिंह संधू, संजीव भल्ला, हर, हर्षवर्धन श्रृंगला या फिर अंशुमान गौर? फटाफट से बताओ। और ये शोभन कर भाई डेप क्यों मारे हैं यहाँ पे? चलो बताओ यहाँ पे, who has been appointed as India's ambassador to USA? वही का आंसर आया है ए, ओके, और किसी का कोई आंसर? तो ये आंसर जो है बिल्कुल करेक्ट है। वरुण का आंसर आ गया ए, शोभान का बी आया है। बी क्यों दे रहे हो अभी रविकांत और शोभान? बी आंसर नहीं है, ठीक है। यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा तरनजीत सिंह संधू। तो तरनजीत सिंह संधू जो है उनको अपॉइंट किया गया है इंडिया का एम्बेसडर टू यूएसए। क्लियर है, ध्यान रहेगा। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। चलिए खैर अगले क्वेश्चन पे देखेंगे। ये रहा आपके सामने अगला question, which of the following was awarded as the best tableau in Republic Day parade 2020? इनमें से कौन सा वाला ऐसा मिशन है जिसको बेस्ट टेब्लू का अवार्ड दिया गया था इंडिया जो रिपब्लिक डे की परेड है 2020 वाली, उसके अंतर्गत? मिशन इंद्रधनुष को, या फिर आपका प्रधानमंत्री जनधन योजना को, या स्टैंड अप इंडिया को, या फिर जल जीवन मिशन को? बताओ भाई फटाफट से। आ, बफी का आंसर आने लग रहा है C, okay. Stand up India scheme को नहीं मिला है, चलो इसको मैं हटा ही देता हूँ यहाँ से। और बताओ फटाफट से बोलते जाओ भाई, किसी का कोई आंसर अब आना आ ही नहीं रहा है अभी। रविकांत का आ गया है ए, मिशन इंद्रधनुष ये भी नहीं है, ये भी गलत है। और बताओ, शुभाजीत का आंसर आया है ए, ए नहीं है, ए नहीं है, वरुण ए नहीं है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा जल जीवन मिशन, ठीक है ना, जल जीवन। रविकांत का आंसर बिल्कुल करेक्ट आया है। अब सेकंड टाइम में वरुण का आंसर बी आ रहा है, अभी भी बी नहीं है डियर आंसर, ठीक है, ये भी नहीं है, अब बता दो, ठीक है, डी ऑप्शन अपना यहाँ पर करेक्ट रहेगा। जल जीवन मिशन जो है ये इसे अवार्ड किया गया है बेस्ट टेब्ल्यू का रिपब्लिक डे परेड में 2020 की, ठीक है, ध्यान रखना। और ये मिशन है क्या, इस मिशन के अंतर्गत क्या बात हो रही है कि 2024 तक ये क्या कर रहे होंगे, हर हाउस होल्ड में पानी का जो टैप वाटर होता है ना उसको ये प्रोवाइड करवाएंगे कि हर घर में आपका पानी पहुंच रहा हो, ठीक है ना, कम से कम एक घर में एक टैप, एक टैप तो हो जिससे कि पानी आ रहा हो, ठीक है ना। ये आपका जल जीवन मिशन का उद्देश्य है। और अगर मैं बात करूँ ये किसने अवार्ड किए हैं, ये वाले जो आपके टेब्लू अवार्ड जो है किसने दिया है, तो अपने जो डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह, इन्होंने इस अवार्ड को दिए हैं, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो ये रहा आपके सामने। अम, देखो शेख अब्दुल्ला बिन नसीर बिन खलीफा अल थानी, बड़ा ही बड़ा नाम है। देखो is the new prime minister of which country, ये कौन सी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर हैं? शेख अब्दुल्ला बिन नासिर बिन खलीफा अल थनी, बताओ भाई फटाफट से। Kuwait, UAE, Saudi Arabia and Qatar. Buffy का आंसर आया है कुवैत। और बताओ, और किसी का कोई आंसर? फटाफट से दिया करो आंसर। रविकांत का आंसर आया है डी, ठीक है। अम, चलो खैर, यहाँ पर आपका राइट आंसर जो है वो डी ही होगा, कतर। और कुवैत यहाँ पर आपका राइट आंसर नहीं होगा। यूएई भी नहीं है राइट आंसर, ऐसा नहीं है कि जो भी सब यूएई के हैं, ठीक है, ऐसा नहीं है। चलो खैर, बफी का यूएई आ गया, ऐसा नहीं है यूएई में यूएई राइट आंसर नहीं है अपना, क्या हो जाएगा, कतर हो जाएगा, ठीक है। तो कतर के ये अभी प्राइम मिनिस्टर बने हैं, इतना बड़ा नाम है, ये देख लेना एक बार फिर से। अगले क्वेश्चन पर आता हूँ, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखेंगे, टाइम हमें बहुत ज़्यादा सेव करना है, ठीक है। Who has been appointed as new foreign secretary? नए फॉरेन सेक्रेटरी कौन बनाए गए हैं? विजय गोखले, हर्षवर्धन श्रृंगला, नंदन नीलेकनी एंड विशाल सिक्का। बताओ भाई फटाफट से इसका आंसर दो, जल्दी जल्दी दिया करो। बफी का आंसर अभी यू ए ये तो पहले का ही है, बी आ गया है, हर्षवर्धन श्रृंगला आ गया है और बी अगेन रविकांत सिंह बी, ठीक है। यहाँ पर आपका बी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, Harshvardhan Shringla. Okay, B B, Varun का भी बी, आदित्य बी, शुभाजीत बी, सबका आ गया बी, ठीक है, वेरी गुड, शाबाश। अभी ये न्यू फॉरेन सेक्रेटरी बन गया। अच्छा ये और बता दो, इन्होंने किसको सक्सीड किया है? इन, अ, हर्षवर्धन श्रृंगला से पहले कौन थे अपने न्यू फॉरेन सेक्रेटरी? तो इनके पहले थे विजय गोखले, ठीक है ना। इनके पहले ये देखो यहाँ पर लिखा भी हुआ है, विजय गोखले इनके पहले थे, ठीक है। चलो खैर अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, ये रहा आपके सामने, world leprosy eradication day is observed on which date? World leprosy education day कौन सी डेट को मनाया जाता है, बताएँ भाई जरा। अम, वरुण का आंसर बी, ये तो पिछला वाला ही है। वफी का थर्टीएथ आ रहा है, ठीक है, थर्टीएथ। और बताओ, तो राइट आंसर अपना यहाँ पर थर्टीएथ जनवरी हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, वेरी गुड, सबका सीसी आ गया, शाबाश। जो वर्ल्ड लेप्रोसी एरेडिकेशन डे है वो थर्टीएथ ऑफ जनवरी को मनाया जाता है। इसका टारगेट क्या होता है कि वर्ल्ड में बिल्कुल जीरो केसेस रहें लेप्रोसी के। आपको पता है लेप्रोसी जो है वो आपका एक दिन में नहीं होती, ठीक है ना। लेप्रोसी एक्चुअली क्यों होती है? लेप्रोसी का कारण होता है अगर कोई डिजीज़ आपको किसी को हो गया, लेट से कोई एक्स पर्सन है उसको डिजीज़ हो जाता है, तो उसका वो डिजीज़ डायग्नोस ना किया जाए, ठीक है, बहुत लंबे टाइम तक, तो लेप्रोसी जो है वो अकर कर जाती है पूरे के पूरे जीन में, ठीक है। तो ये बातें हैं, ठीक है। तो क्या किया जाएगा इसके अंतर्गत कि वर्ल्ड में कोई भी ऐसा पर्सन ना हो जो कि लेप्रोसी से जो है अपना, आ, उससे, आ, एसोसिएटेड हो, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, which bhajan singer recently received Padmashri award? कौन से भजन सिंगर को यहाँ पर पद्मश्री अवार्ड मिला है? मैं जरा पानी पी लेता हूँ, आप लोग इसका आंसर देंगे फटाफट से।
चलो भाई बताओ इसका आंसर फटाफट से। Bhajan singer means, bhajan singer means जो लोग भजन गाते हैं, जो कि आपका एक रिलीजियस सॉन्ग्स होते हैं, ठीक है। सुभजीत भट्टाचार्य का डी है, रविकांत का डी है। अरे भाई अनूप जलोटा को पद्मश्री नहीं मिला, इनको तो कुछ और ही मिला था, बिग बॉस मिला था इनको, ठीक है। इनको थोड़ी मिलेगा पद्मश्री। अनूप जलोटा जी ने क्या कर लिया ऐसा? हाँ भाई इन्होंने तो बिग बॉस में जाके मचाया है। खैर बताओ राइट, राइट आंसर दो इसका भाई, पद्मश्री किसको मिला है? किसी का आंसर करेक्ट नहीं आ रहा है भाई। अनूप जलोटा के ऊपर सब लोग बिल्कुल, बफी का आंसर आया है बी, ये भी नहीं है। देखो यहाँ पर राइट आंसर होगा, ये, ये क्वेश्चन ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दो चीज़ों से इंपॉर्टेंट होता है ये, बहुत अच्छे से सुनना और इसको नोट डाउन कर लेना, ठीक है ना। सबसे पहली बात, जो मुन्ना मास्टर हैं उनको ये पद्मश्री अवार्ड मिला है। और अगर मैं मुन्ना मास्टर की बात करूँ तो इनके पिता थे, इनका, आ, इनके पिता का नाम है गफ्फूर खान, ठीक है। मतलब आ, है नहीं, इनका पिता का नाम था। ये रिसेंटली क्या हुआ है ना, आ, कि जनवरी के टाइम पर जब इनको ये पद्मश्री अवार्ड मिला है, उससे कुछ टाइम पहले ही गफ्फूर खान की मृत्यु हो गई, ठीक है ना। क्या हुआ, गफ्फूर खान जी यहाँ पर आ, जो है उनकी मृत्यु हो जाती है, यानी कि आ, ठीक है, तो इनकी डेथ हो जाती है यहाँ पर, आ, जो मुन्ना मास्टर के पिताजी हैं गफ्फूर खान, ठीक है ना। और इन्होंने क्या किया है मिलकर के, इनकी एक बुक है श्री श्याम सुरभि वंदना, ठीक है। इनके पिताजी भी क्या करते थे, भजन के जो सॉन्ग्स हैं उनको लिखा करते थे या फिर उनको गाया करते थे। इनकी एक बुक है, आ, यहाँ पर मैं नोट डाउन कर देता हूँ, श्री श्याम, श्री श्याम सुरभि वंदना, ठीक है ना, श्री श्याम सुरभि वंदना। तो ये जो है इनकी एक बुक है जिसके अंदर कई सारा इनका कलेक्शन है रामकृष्ण भजन्स का। तो ये इनके पिताजी हैं गफूर खान, जिनकी रिसेंटली ये जो है ये ऑबिचुरी में भी आपका ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है ना, कि गफूर खान जो है ये भी एक भजन सिंगर हैं, इनकी डेथ हो गई है और इनके जो बेटे हैं मुन्ना मास्टर, इनको पद्मश्री मिला है, ठीक है। खैर ये सारी की सारी बातें हैं। आज का सेशन मैं यहीं पर ख़त्म करता हूँ। I hope कि आपको मैंने जितने भी क्वेश्चंस कराए हैं वो सारे के सारे समझ में आ गए होंगे। एंड हमने आज 60 क्वेश्चंस जो है वो पूरे कंप्लीट कर लिए हैं। और ये आपका यहाँ पर जनवरी का ख़त्म हो गया है आज, और हमने फेब का भी लमसम काफ़ी कुछ कर लिया है और हम इसका और भी क्वेश्चंस करेंगे अभी बहुत सारे फरवरी के। तो फरवरी आपका अगले 2-3 दिन में जो है वो ख़त्म हो जाएगा, फिर हम आएंगे मार्च पे, फिर इसके बाद मैं आपको दिसंबर पर लेकर के जाऊंगा और इसके अलावा फिर हम जो भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं आगे पीछे से वो सारे के सारे हम कवर कर लेंगे, ठीक है। चलो खैर, और कोई डाउट है तो बताओ, आपस में ज़्यादा बातें कर रहे हैं, बातें ना करें। और कुछ अगर आपका डाउट होता है रिगार्डिंग कोई आ, समझ नहीं आ रहा है आपको, कोई डाउट वगैरह है, someone explain me what he told in last question. Okay, Aditya Chauhan NTPC, okay देखो एक बार यहाँ पे आपको मैं इंग्लिश में भी क्लियर कर देता हूँ। Actually the father of Munna Master is Gafoor Khan. Gafoor Khan, इसको, uh, एक बार आप नोट डाउन कर लेना। Gafoor Khan is the father of Munna Master who has died recently and he also wrote the, uh, bhajans, ठीक है ना। तो Gafoor Khan was also a bhajan singer and, uh, they, uh, Munna Master and Gafoor Khan both have written the book Shri Shyam Surabhi Vandana. All right, Aditya Chauhan NTPC, NTPC में क्या डाउट है आपका, बोलो भाई फटाफट से, सेशन को फिर हम यहाँ पे एंड करते हैं, है ना। एनटीपीसी में क्या डाउट है? Aditya Chauhan thank you sir. Sir आप, अ, सीए कल भी आओगे? हाँ कल भी आएँगे, डोंट वरी, कल संडे है ना। हाँ आप एक बार टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, ठीक है, तो मैं आपको वहाँ पर इन्फॉर्मेशन सारी देता रहूँगा। अच्छा एनटीपीसी का सीए जो है वो आप, अ, क्या करेंगे, एक बार जनवरी से लेकर के, क्योंकि एनटीपीसी में ना मतलब, अ, एक साल का तो आ सकता है, ठीक है, 1 ईयर का करंट अफेयर आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, क्योंकि एनटीपीसी वाला कुछ भरोसा नहीं होता, ठीक है ना। तो ये चीज़ें जो है आप जनवरी से लेकर के दिसंबर तक की सारी की सारी कंप्लीट कर लेना। Ravi Charan thank you sir, okay dear welcome, और हैप्पी संडे सर, ओके आपको भी हैप्पी संडे। कल भी आओगे, हो गया है, ठीक है। और कोई डाउट है तो बताओ, ठीक है, रिगार्डिंग कोई चीज़ आपको सब्जेक्ट समझ नहीं आ रहा है, कोई, अ, स्पेशल क्लास चाहिए है तो वो सारी बातें बता दो, फिर हम अगले 2-3 मिनट में सेशन को एंड करते हैं। From where are you, that doesn't makes any difference, right. कोई आपको डाउट है तो वो पूछें, है ना। अम, कुछ रिलेटिंग डाउट हो आपका एनटीपीसी सीएचएसएल के रिगार्डिंग, कुछ समझ नहीं आ रहा है, मॉक वगैरह में कुछ डाउट हो। G N sir okay dear, good night, ठीक है, फिर मैं सेशन को एंड करता हूँ, ठीक है ना। चलो खैर ओके डियर, फिर ये अपना डे 5 आज का ख़त्म होता है। एक्चुअली मैं डे 5 नहीं, अपना डे 6 है, ठीक है ना, टाइपिंग एरर हो गई है ये, डे 5 नहीं डे 6 है। तो आज का डे 6 हमारा यहीं पर ख़त्म करते हैं। And thank you so much, God bless you all, take care, bye bye. Okay dear, good night, bye bye, take care, sweet dreams.